हेलो बच्चो स्वागत है आपका मेरी य्ट्यूट चैनल पर आज हम सिक्षान इदिशाले द्वारादी के क्लास 6 की वर्कशीट 26 डिसकर्स करेंगे जिसका सब्जेक्टिव ज्यान और डेट है बच्चे इस वर्कशीट की 20 जनवरी 2021 बच्चो यहाँ पर आप अपने नाम ल का प्रिवेश यह हमारे चैप्र का नाम है और इसमें हम पढ़ेंगे जीवों की विशेष्टा है तो जीवों की विशेष्टा देखें फर्स्ट है इसमें विशेष्टा उद्धीपन तो सभी जीव अचानक हुए प्रिवर्तन पर अनुकिरिया करते हैं तो जितने भी जी प्रकाश होने पर मुनुश्य अथ्वा जानवर अपने स्थीति के अनुसार अनुकिरिया करते हैं तो जैसे कि हमें पता है जैसे अगर तेज लाइट हो जाती है तो वह क्या है अनुकिरिया करते हैं वैसे जानवर भी इसी प्रकार अपनी अनुकिरिया देते हैं आओ अभिय करें रोसोई घर में अचानक बलब जलाने पर कोक्रेज की परकाल की नुक्रिया करता है तो अगर आप बलब जिला रहें तो एकदम कोक्रेज क्या करता है कोक्रेज भागने लगता है ठीक है याँप इस में लिख लेंगे नेक्स लिखते हम क्या सजीव में सरजन होता है उनसरेग का सभी सजीव बोजन करते हैं आहार का कुछ भी भाग शिर की द्वर प्योग में आता है और बाकी अप्शिस्ट के रूम में शीर से भाग निकाल देते हैं इस निकालने के प्राक्रम को हम उत्सर्जन कहते हैं तो सर्जन क्या होते हैं जैसी जो भी बोजन आप खाते हैं बच्चों उसका कुछ पार्ट ही हमारे बोड़ी पे लग जाता है और जो वेस्ट पार्ट होता है बोजन का उसको हमारे शीर के दुवारा निकाल दिया जाता ह वो निकाल दिया जते उस प्रोसेस को कहते हैं सरजन नेकस्ट है क्रप्शण करने की परिकिरिया पोदो और जंतों में अलगलग होती है प्रजनन की होते हैं जिसमें वह अपने जैसे जीव पैदा करते हैं और कुछ क्या करते हैं और की उटेओं कि गदल कह प्यांद wellness लुँद न इसלती कि और नध्ती है जैसे पिकल से बस केदा प्रजिला करते हैं और कुछ प्रकार का भी सरजन होता है जैसे कि आलू में भी क्या होता है इस प्रकार प्रजिन होता है कोशन क्या हमारे पास तीन तीन जीवों के नाम इकिए जो अंडे देते हैं और जो शीशु को जनम देते हैं तो देखते हैं को उनसे वह जो शीशु को जनम देने वाले जीवों से मनुश्य गाए और कुटाई सभी क्या शीशु सभी जीव क्या सभी सजीव की द्वारा की जाती है क्या सभी जीव गती करते हैं तो अधिकतर जीव एक दुसरे स्थान से दुसरे स्थान पर गती करते हैं तो इसने कहा है कि जो अधिकतर जीव होते हैं वो गती करते हैं जैसे कि पोधे समानिता जमीन से जकड़े रहते हैं हो क्या रहते हैं मिट्टी से जक्रे रहते हैं उसलिए गति नहीं करते परंतु जो विवीन पर्धार जैसे चल और खनीज भाग एक बदार हैं हमारे सजीव हैं क्योंकि वो गती नहीं कर सकते लेकिन जो जल और खनीश पदारत वह एक दूसरे के अंदर सनवाहित होते रहते हैं इसले क्या हमारे सजीव है तो कोशन क्या इसमें कार और बस गती नहीं करती इन वस्तुएं सजीव है या नर्जीव कहेंगे या और क्यों तो इसने पुछे आरे को जो कार है वो मुमेंन नहीं करती गती नहीं करती तो इसका आप क्या कहींगे सजीव कहींगे इनरजीव तो हमें पता है जार क्योंति है है हैर कि सास नहीं आए नर्जी我說 before TV कि यह सास नहीं लेती क्योंकि अपिन क्योंगी कर फिले कर और सास नहीं लेशकते यिए नहीं ले सकते तो इसमे यह लिखलेंगे पूरा प्र days निर्जी लिखिए फिर आप इसको यह अंसलिक देंगे तो पूरी वक्षीट बच्चों हमारी complete हो गई है अगर आपको वक्षीट समझ में यह अच्छी लगए तो इस प्रकाइच अच्छी वीडियो की के लिए आपको वेड़ ना करने पड़े इसके लिए चानल को सब्सक्राइब कर दें सब्सक्राइब के ल है